हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gk bytes में। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में Madhya pradesh के प्रमुख जलप्रपातों को याद करेंगे और उन प्रपातों को भी दोस्तों हम trick से याद करेंगे। दोस्तों यदि आपको हमारा यह वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि जो दोस्त मेरे इस चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कभी ऐसी वीडियो डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाएगी और आप सबसे पहले मेरी वीडियो यह देख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए याद करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम Madhya pradesh में नर्मदा नदी पर स्थित प्रमुख जलप्रपातों को याद करेंगे। ओके दोस्तों, तो नर्मदा नदी पर स्थित जलप्रपातों को याद करने की दोस्तों जो trick है वो है मधु और साहस का दुख दर्द। क्या है? मधु और साहस का दुख दर्द। बस यह नर्मदा नदी पर स्थित प्रमुख जलप्रपातों की trick है। तो दोस्तों माँ से हो जाएगा मंधार जलप्रपात जो खंडवा में स्थित है। इसके बाद धू से हो जाएगा धुआंधार जलप्रपात जो जबलपुर में स्थित है। साहस से हो जाएगा सहस्त्रधारा जलप्रपात जो महेश्वर में स्थित है। इसके बाद का से हो जाएगा कपिल धारा जलप्रपात जो अमरकंटक में स्थित है। इसके बाद दुख से हो जाएगा दुग्ध धारा जलप्रपात जो अनूपपुर जिले में स्थित है। इसके बाद है दर्द, दर्द से हो जाएगा दर्दी जलप्रपात जो खंडवा में स्थित है। ओके दोस्तों, तो आइए फिर से देख लेते हैं trick क्या है। मधु और साहस का दुख दर्द। माँ से मंधार जलप्रपात, धू से धुआंधार जलप्रपात, साहस से सहस्त्रधारा जलप्रपात, का से कपिलधारा जलप्रपात, दुख से दुग्धधारा जलप्रपात और दर्द से दर्दी जलप्रपात। ओके दोस्तों, आइए अब दूसरी जो नदी है वो है चंबल नदी। अब चंबल नदी पर स्थित प्रमुख जो जलप्रपात हैं उनको याद करने की जो trick है वो है पाताल में झाड़ी चरती रहे। पाताल में झाड़ी चलती रहे। बस यह चंबल नदी में स्थित प्रमुख जलप्रपातों की trick है। क्या है दोस्तों? पाताल में झाड़ी चलती रहे। तो पाताल से हो जाएगा पाताल पानी जलप्रपात जो इंदौर जिले में स्थित है। झाड़ी से हो जाएगा झाड़ी दहा जलप्रपात जो इंदौर जिले में स्थित है। चलती से हो जाएगा चूलिया जलप्रपात जो मंदसौर जिले में स्थित है। और रहे से हो जाएगा राहतगढ़ जलप्रपात जो सागर जिले में स्थित है। ओके दोस्तों, आइए फिर से देख लेते हैं trick क्या है। पाताल में झाड़ी चलती रहे, तो पाताल से हो जाएगा पाताल पानी जलप्रपात जो इंदौर में है। झाड़ी से हो जाएगा झाड़ी दहा जलप्रपात, चलती से हो जाएगा चूलिया जलप्रपात और रहे से हो जाएगा राहतगढ़ जलप्रपात। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट जो नदी है वो है बीहड़ नदी। तो बीहड़ नदी पर स्थित जलप्रपातों को याद करने की दोस्तों जो trick है वो है चाचा केवट बहुत हैं। क्या है trick दोस्तों? चाचा केवट बहुत हैं। तो चाचा से हो जाएगा चचाई जलप्रपात जो रीवा जिले में स्थित है, केवट से हो जाएगा केवटी जलप्रपात, यह भी रीवा जिले में स्थित है, और बहुत से हो जाएगा बहुटी जलप्रपात, यह भी रीवा जिले में स्थित है। ओके दोस्तों, मज़ेदार trick है ना। तो दोस्तों trick क्या है आइए फिर से देख लेते हैं। चाचा केवट बहुत हैं, चाचा से चचाई जलप्रपात, केवट से केवटी जलप्रपात और बहुत से बहुटी जलप्रपात। ओके दोस्तों, नेक्स्ट जो नदी है वो है केन नदी। तो केन नदी पर स्थित प्रमुख जलप्रपातों को याद करने की जो trick है वो है कौन पंडित। क्या trick है? कौन पंडित, जिसमें कौन से हो जाएगा केन नदी और पंडित से हो जाएगा पांडव जलप्रपात जो पन्ना जिले में स्थित है। ओके दोस्तों, आइए फिर से देख लेते हैं क्या है कौन पंडित। कौन से हो जाएगा केन नदी और पंडित से हो जाएगा पांडव जलप्रपात जो पन्ना जिले में दोस्तों स्थित है। और इसके साथ ही अन्य जो महत्वपूर्ण जो जलप्रपात हैं यह भी हमें याद रखने हैं। तो वो कौन कौन से जलप्रपात हैं? सबसे पहले जो जलप्रपात है वो है भालकुंड जलप्रपात, यह सागर जिले में स्थित है। ओके, नेक्स्ट है शंकरखो जलप्रपात, यह आमनेर में स्थित है। इसके बाद है डचेस फॉल, अप्सरा जलप्रपात, रजत जलप्रपात, ये सभी पचमढ़ी में स्थित हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, याद रखना है। नेक्स्ट है प्यावन जलप्रपात, पुरवा जलप्रपात, बेलोही जलप्रपात, यह सभी रीवा के निकट स्थित हैं। ओके, नेक्स्ट है केदारनाथ जलप्रपात, और ये केदारनाथ जलप्रपात जो है वो अरावली श्रृंखला में स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? अरावली श्रृंखला में स्थित है। तो दोस्तों ये थे Madhya pradesh के महत्वपूर्ण जलप्रपात। दोस्तों आपको हमारी ये trick कैसी लगी हमें कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों यदि आपको हमारी ये trick अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही मज़ेदार trick के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.